नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Technology Keeda चैनल के अंदर। <clears throat> और आज मैं आप लोगों का होस्ट तरुण सैनी आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक नया वीडियो ट्यूटोरियल, और वो भी आप लोगों के प्रोजेक्ट से रिलेटेड ASP.NET Core से ही। इस वीडियो में हम लोग आप लोगों को layout dot C S H T M L के बारे में बताएंगे और हम लोगों ने एप्लीकेशन का जो नाम है वो यहाँ से चेंज कर दिया है Technology Keeda. ये आप लोगों को layout dot C S H T M L कहाँ मिलेगा, आप लोगों को व्यूज़ के अंदर जाना है, व्यूज़ फोल्डर, और उसके अंदर शेयर्ड फोल्डर के अंदर जाना है। यहाँ पर आप लोगों को layout dot C S H T M L page मिलेगा। ये पेज आप लोगों का मास्टर पेज ही कहलाता है। जैसा कि आप लोगों ने अगर पीछे वाले वीडियो ट्यूटोरियल देखे होंगे तो उसमें मैंने मास्टर लेआउट पेज के बारे में बताया ही था। ये मेन्यू है और ये at the rate render body है, जहाँ पर आप लोगों के बाकी व्यूज़ जो है वो रन होते हैं इस वाले सेक्शन के अंदर। और ये जो है ऊपर वाला सेक्शन आप लोगों को हर पेज में दिखाई देता है, जो कि लेआउट पेज से इनहेरिट होते हैं। ठीक है, तो हम लोगों ने एप्लीकेशन का नाम जो है वो यहाँ से चेंज कर दिया है Technology Keeda, आप लोग देख सकते हैं। और अब मैं एप्लीकेशन को रन करने वाला हूँ और इसमें कुछ कैटेगरीज जो है वो ऐड करने वाला हूँ। तो एप्लीकेशन को रन करने के लिए आप लोगों को ट्राइंगल ग्रीन कलर का बटन दबाना होता है और आप लोगों की एप्लीकेशन जो है वो होस्ट हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों का जो नाम है Technology Keeda, ये blogger blog था पहले, तो वो चेंज हो चुका है, Technology Keeda आप लोगों के पास आ चुका है। और यहाँ पर रजिस्टर लॉगिन आप लोगों के पास है ही एज यूजुअल। तो हम लोग Category के अंदर ऑप्शंस में जाकर हम लोग ये चेक कर लेते हैं कि कहीं आ, कोई यूज़र का इंटरफेस तो उसमें नहीं दे दिया है या नहीं दिया है, वो देख लेते हैं। कैटेगरीज कंट्रोलर, और यहाँ पर क्रिएट के अंदर देखिए कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि यूज़र के द्वारा ऑथेंटिकेटेड होता हो। लेटर ऑन हम लोग डिस्कस करेंगे इस बात पर। आ, हम लोग क्या करेंगे, कैटेगरीज कुछ ऐड कर लेते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ कैटेगरीज <clears throat> और इंडेक्स। जैसे ही मैं ये डालता हूँ तो ये Category कंट्रोलर पर जाएगा और उसका इंडेक्स जो मेथड है उस पर चला जाएगा। तो इसमें हमारे पास टाइटल है, डिस्क्रिप्शन है और पब्लिश्ड डेट है जो कि कैटेगरीज में आने वाली है। तो मैं एक नई Category जो है वो इसमें डाल लेता हूँ। जैसे कि अब यहाँ पर क्या गलती है देखिए, स्कैफोल्डिंग जो है by default single line text box आप लोगों के लिए बनाता है। हम लोगों को यहाँ पर चाहिए था टेक्स्ट एरिया जो कि चीज़ बनाए। ठीक है, तो अभी तो हम लोग यहाँ पर सिंगल लाइन ले लेंगे, लेकिन नेक्स्ट में हम लोग आप लोगों को बता देंगे। देखिए तो ये Technology Keeda बेसिकली टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है। तो मैं इसमें डिफरेंट टाइप की टेक्नोलॉजी है, जैसे कि प्रोग्रामिंग इन सी, सुप्स प्रोग्रामिंग इन सी मैं यहाँ डाल देता हूँ। डिस्क्रिप्शन है सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज अबाउट, ठीक है। पब्लिश्ड डेट है जो कि आज की ही डेट जो है वो कंसिडर होगी, कब पब्लिश होगा, एट डेट है आज की, तो मैं यही पब्लिश कर देता हूँ। क्रिएट मैंने ये लिखा, तो यहाँ पर इसकी जो Category है वो यहाँ पर आ चुकी है, पब्लिश डेट इसकी आ चुकी है, प्रॉपरली वर्क कर रहा है। एडिट हम लोग अगर करना चाहें तो प्रोग्रामिंग इन सी लैंग्वेज हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं।
सेव करता हूं तो यहाँ पर एडिट भी प्रॉपरली काम कर रहा है, डिटेल्स जो है वो प्रॉपरली काम कर रहा है, बैक टू लिस्ट, डिलीट है तो ये भी प्रॉपरली काम करेगा। तो स्कैफोल्डिंग के जो कैटेगरीज के ऑप्शंस थे हमारे वो प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। ये हम लोगों ने देख लिया कि क्रिएट जो Category का जो ऑप्शन था वो प्रॉपरली वर्क कर रहा है। तो सी प्रोग्रामिंग हो गई, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग कर लेते हैं। ऊप उप्स ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग <clears throat> आज की डेट दे, दे देता हूँ। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग हो गई, जावा प्रोग्रामिंग लिख देते हैं। तो देखिए तीन कैटेगरी जो है मैंने Technology Keeda के अंदर सेम डेट में डाल दी है, तो आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी I think. और मैं यहाँ पर जो कैटेगरीज हैं वो एक बार के लिए डाल लेता हूँ ताकि नेविगेट करने में आसानी हो। तो उसके लिए आप लोग ये मेन्यू बार है आप लोगों का पता है, तो इसमें हम लोगों को कैसे ऐड करनी होती है आप लोगों को पता होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर ये है इंडेक्स यहाँ पर शो हो रहा है, तो मुझे यहाँ पर क्या करना है, ये हटाना है यहाँ से, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कैटेगरीज, ठीक है। और क्रिएट जो न्यू बटन है उसका भी मैं जो कलर है वो लिंक एक्चुअली में है। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, मैंने ऑफ कर दिया है डिबगिंग और मुझे यहाँ पर Category कंट्रोलर डालना है। तो ये जो लिस्ट आइटम है इसी को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसी की मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। Layout dot C S H T M L में जाइएगा, जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को बताया था, और मैं इसी की कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। प्राइवेसी के बाद में मैं यहाँ पर लिख देता हूँ Category. Category कंट्रोलर कौन सा है, कैटेगरीज कंट्रोलर है, ये देखिए। <clears throat> होम कंट्रोलर की जगह यहाँ पर आप लोगों को क्या लिखना है, कैटेगरीज, ताकि मुझे बार बार उन चीज़ों पर नहीं जाना पड़े। एएसपी एक्शन कौन सा है, इंडेक्स। ये एक्शन मेथड का नाम लिखना है आप लोगों को, इंडेक्स एक्शन मेथड, ठीक है। इतना आप लोगों ने किया। कैटेगरीज कंट्रोलर पर हम लोग चले गए। यहाँ पर इंडेक्स मेथड में क्या शो कर रहा था, इंडेक्स का हम लोगों को व्यूज़ पे जाना है और कैटेगरीज के इंडेक्स पे जाना है। इंडेक्स में यहाँ पर डिफ़ॉल्ट में इंडेक्स लिखा हुआ आया है आप लोगों के पास, तो यहाँ पर हम लोगों के पास क्या आना चाहिए, शो ऑल कैटेगरीज। यहाँ पर देखिए बटन जो है वो क्रिएट का है, तो हम लोग लिख देते हैं यहाँ पर क्रिएट न्यू की जगह हम लोग लिख देते हैं ऐड न्यू Category.
और यहाँ पर जो एक्शन मेथड है वो तो यही रहेगा। क्लास हम लोग इसकी चेंज कर देते हैं, प्राइमरी बटन कर देते हैं, B T N button, button बना देते हैं इसको, बटन प्राइमरी। ओके, तो ये किस टाइप के आप लोगों को दिखने लग जाएगी। यहाँ पर शॉल कैटेगरीज आ जाएगा और यहाँ पर आप लोगों का कैटेगरीज का जो लिंक है वो आप लोगों की स्क्रीन पर ही आ जाएगा। ये देखिए कैटेगरीज, Category आ गया। जैसे ही आप लोग इसे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आप लोगों को शो ऑल कैटेगरीज, सारी की सारी कैटेगरीज दिखाई दे रही हैं। ऐड न्यू Category पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का ऑप्शन आप लोगों के पास नज़र आने लग जाएगा। इसको भी हम लोग modification में डालेंगे अभी, इसीलिए। अब नेक्स्ट जो है ऐड न्यू Category पे हम लोगों ने क्लिक किया तो नेक्स्ट फेज अब हमारा आया है। अब हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट पर चलते हैं। क्रिएट पर जाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर क्रिएट लिखा हुआ है डिफ़ॉल्ट में, तो यहाँ पर मैं हटा देता हूँ क्रिएट को, कोई ज़रूरत नहीं है। ये हॉरिजॉन्टल लाइन की कोई ज़रूरत नहीं है। ये हमारे पास है डिस्क्रिप्शन। जैसा कि मैंने कहा था आप लोगों को कि यहाँ पर टेक्स्ट एरिया होना चाहिए था, तो मैं इसको हटाता हूँ यहाँ से और यहाँ पर लिखता हूँ text area. Text area actually में सिंगल लाइन टेक्स्ट नहीं है, मल्टीपल लाइन टेक्स्ट है, सो इसीलिए इसे मल्टी लाइन टेक्स्ट बॉक्स के रूप में ही प्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ से हम लोगों ने इसको चेंज किया। ये देखिए फिर से हम लोग इसको रन कर लेते हैं। अब मैं आप लोगों को धीरे धीरे सारी चीज़ें बताऊंगा कि आप लोग यहाँ पर ही, अगर एचटीएमएल में कुछ पार्ट चेंज होता है तो आप लोग यहाँ पर ही चेंज कर लेंगे। तो उसके लिए आप लोगों को क्या ऐड करना होगा, देखिए फिर से कैटेगरीज पर चलते हैं और यहाँ पर शो ऑल कैटेगरीज आप लोगों के पास आ रही है। ऐड न्यू Category पे चलते हैं तो टाइटल आया आप लोगों के पास, प्रोग्रामिंग में ये टेक्स्ट एरिया बन चुका है देखिए इस प्रकार से, और डेट है पब्लिश डेट, इस प्रकार से आप लोगों को नज़र आने लग जाएगी। अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें ग्रिड लगाएंगे, इसमें एक आ, आ, जो पेजिंग सेक्शन होता है वो भी हम लोग इसमें ऐड करेंगे। तो अभी जो है चीज़ें वो अभी शॉर्ट आउट करूंगा कि यहाँ पर आप लोगों के पास पेजिंग्स नज़र आए। ठीक है, पेजिंग्स नज़र आएगी, यहाँ पर शॉर्टिंग भी आएगी, तो इसको हम लोग जेक्वेरी ग्रिड में ही कन्वर्ट कर देंगे। ठीक है, तो आ, ये हम लोग बाद में कर लेंगे। चलो यहाँ पर पेजिंग्स भी शो करना है, यहाँ पर हम लोगों को एक टेक्स्ट बॉक्स भी शो करना है ताकि मैं कैटेगरीज को इसी में ही सेलेक्ट सर्च कर सकूँ। तो एचटीएमएल का ही एक पार्ट है जिसमें जेक्वेरी ग्रिड जो है, जिसको हम लोग बोलते हैं, वो भी मुझे आप लोगों को बताना है कि जेक्वेरी ग्रिड यहाँ पर हम लोग शो कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर Category हुई आप लोगों की, यहाँ पर मुझे Post भी नज़र आनी चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, लेआउट सेक्शन में दोबारा से जाता हूँ और यहाँ पर Category की जगह मैं Post भी मुझे शो करना है, तो मैं यहाँ पर कंट्रोल सी करूँगा और Post भी मुझे शो करना है। सो यहाँ पर मैं क्या लिख दूंगा, Post.
कंट्रोलर कौन सा है, Post कंट्रोलर है, ये देखिए पोस्ट्स कंट्रोलर है। इंडेक्स उसका एक्शन मेथड है, तो मैं Post पे जाता हूँ और यहाँ पर इंडेक्स एक्शन मेथड में ये देखिए सभी Post जो है वो शो कर देगा। तो मैं अभी blogger blog में चलते हैं, अभी कोई भी Post इसमें नज़र नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? तो हम लोगों को जो बेसिक फंक्शंस हैं वो हम लोग एक बार के लिए क्लियर कर लेते हैं। तो मैं Post पे क्लिक करता हूँ तो ये Post का जो सेक्शन है ये ऐसा आएगा कि आप लोगों का टाइटल दिखाएगा, Post का डिस्क्रिप्शन दिखाएगा, पब्लिश डेट होगी और एप्लीकेशन यूज़र आईडी होगी, यानी कि एप्लीकेशन यूज़र आप लोगों को शो करना है कि किसने ये Post जो है वो लिखी है। तो यहाँ पर क्रिएट न्यू, एक तो ये चेंज करना होगा, दूसरा क्रिएट न्यू पे दबाता हूँ तो यहाँ पर एप्लीकेशन यूज़र आईडी के लिए ये आता है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं क्या करूँगा, जब भी मैं Post को क्लिक करूँगा तो मुझे ये पता होना चाहिए कि यूज़र जो है वो ऑथेंटिकेटेड है या नहीं है। लॉग्ड इन यूज़र ही कोई Post जो है वो डाल सकता है। तो मैं यहाँ पर क्या कर लेता हूँ, इसके लिए सिंपल सी चीज़ है, Post कंट्रोलर में आप लोग क्या डाल दीजिए, यहाँ पर ऑथोराइज एट्रीब्यूट डाल दीजिए। जैसे ही मैं ऑथराइज एट्रीब्यूट यहाँ पर डालता हूँ, देखिएगा कि आप लोगों में कुछ चेंजेस जो है वो क्या आता है। तो धीरे धीरे चीज़ें जो है वो बदलेंगी, सारे ट्यूटोरियल्स इसी Post में आप लोगों के पास आ जाएंगे। देखिए जैसे ही मैं Post पे क्लिक करूंगा तो ये अनऑथेंटिकेटेड यूज़र के लिए है कि local page can't be found, no web page found for this web address, कि इस वेब एड्रेस पर कोई भी पेज जो है वो मुझे मिला नहीं है। ये इस पर गया है account login return URL post, इस पर गया है ये कि लॉगिन का जो यूआरएल है एक्चुअली में उसे मिला नहीं है। ये देखिए जब मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ तो एक्चुअली में मेरे पास लॉगिन हो जाना चाहिए था, लेकिन ये नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ है? क्योंकि हम लोगों को लॉगिन पार्शियल जो है वो क्लास देखनी होगी। अभी लॉगिन पार्शियल है, इसमें एप्लीकेशन यूज़र है, एप्लीकेशन यूज़र है, और ये देखिए account logout, account manage index, जब यूज़र लॉग्ड इन होगा, और अगर लॉगिन लॉग्ड इन नहीं है तो अकाउंट में जाएगा, रजिस्टर, रजिस्टर पे क्लिक करेगा और अकाउंट। अभी देखिए हम लोगों को यहाँ पर चलना होगा एरियाज़ में। एरियाज़ में आप लोगों के पास आइडेंटिटी है, एएसपी एरिया क्या है, आइडेंटिटी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर लिखा हुआ है एएसपी एरिया क्या है, आइडेंटिटी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पेजेस जो है, पेजेस में क्या क्या है, अकाउंट है, अकाउंट यहाँ पर लिखा हुआ है, और login dot C S H T M L यहाँ पर लिखा होगा, login dot C S H T M L, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है।
तो देखिए हम लोगों के पास क्या गलती हो रही है कि हम लोगों को जो सिंगल पेज हैं वो रन नहीं हो रहे हैं। तो हम लोगों को startup dot C S file में जाना है और यहाँ पर आप लोगों को क्या लिखना है, end points and sorry end points, ये जो एंड पॉइंट्स वेरिएबल आप लोगों का बना हुआ है डॉट मैप रेजर पेजेस, क्योंकि जो सिंगल पेजेस हैं ये सिंगल लाइन पेजेस हैं, एक्चुअली में रेजर पेजेस ही हैं, ये मैप नहीं हुए हैं, तो हम लोगों को इनको मैप करना होगा। तो I think आज के लिए इतना ही इनफ होगा कि आप लोगों को समझ में आया कि हम लोगों को क्या-क्या चीज़ें करनी होगी ताकि आप लोगों को समझ में आ सके। देखिए मैं आप Post पे क्लिक करता हूँ तो ये डायरेक्टली ये लॉगिन सेक्शन पे आप लोगों को डाल देता है, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, I think बहुत मज़ा आ रहा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।